दिल देता है रो रो दुहाई, किसी से कोई प्यार ना करे, बड़ी महंगी पड़ेगी जुदाई, किसी से कोई प्यार ना करे, किसी से कोई प्यार ना करे, है किसी से कोई प्यार ना करे, दिल देता है रो रो दुहाई, किसी से कोई प्यार ना करे, बड़ी महंगी पड़ेगी जुदाई, किसी से कोई प्यार ना करे। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपको हमारे YouTube channel Prakash math point में। और दोस्तों मैं हूं प्रकाश कुमार। दोस्तों आर्मी के लिए रामसिंह यादव बुक से हम age problem यानी आयु संबंधित चैप्टर हम शुरू किए हुए हैं और यह आयु संबंधित का आज चौथा वीडियो होगा और अंतिम भी होगा। ठीक है दोस्तों, आज क्वेश्चन नंबर इकतीस से सॉल्व होगा। ठीक है दोस्तों, यदि आप पिछली वीडियो नहीं देखे हैं तो सबसे पहले part one two three four करके देख लीजिए, पूरा समझ में आएगा और कोई ऐसा एज का क्वेश्चन नहीं होगा जो आपसे नहीं बनेगा। ठीक है दोस्तों, यदि आप हमारे चैनल पर नए हो तो सबसे पहले सब्सक्राइब करके घंटी को दबा दीजिए। इससे क्या होगा कि जब भी मैं नया वीडियो बनाकर अपलोड अपलोड करूंगा सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिलेगी और आप अच्छे से तैयारी कर सकेंगे। ठीक है तो दोस्तों आते हैं डायरेक्ट क्वेश्चन नंबर इकतीस पे। चलिए ध्यान दीजिएगा, इकतीस नंबर क्वेश्चन क्या कहता है, जरा ध्यान दीजिएगा। एक व्यक्ति अपने पुत्र से चौबीस वर्ष बड़ा है, दो वर्ष में उसकी आयु उसके पुत्र की आयु की दोगुनी हो जाएगी, तो निम्न में से उसके पुत्र की वर्तमान आयु कौन सी एक है। दोस्तों इस क्वेश्चन कहने का मतलब है एक व्यक्ति अपने पुत्र से चौबीस साल बड़ा है। चौबीस साल बड़ा है कहने का मतलब समझ रहे हैं कि बेटा और पिता में अंतर है चौबीस साल। भैया आपसे हम दो साल के बड़े हैं, इसका मतलब है कि आप में और मुझ में दो वर्ष के अंतर है। अधिक या कमी हमेशा अंतर को दर्शाता है। ठीक है, देखिए तो पिता पिता है कि व्यक्ति है, तो देखिएगा यहां व्यक्ति व्यक्ति ठीक है, व्यक्ति और पुत्र दोनों के बीच का अंतर है चौबीस वर्ष। बात समझ में आ रहा है। अब फिर क्वेश्चन कहा है कि दो वर्ष, क्वेश्चन कहा है कि दो वर्ष में, दो वर्ष में इसका मतलब है व्यक्ति की आयु हमेशा बढ़ते रहता है, घटता नहीं है। जब तक उसका जिंदगी रहता है तब तक उस बढ़ते रहता है। तो दो वर्ष में इसका मतलब कि दो वर्ष बाद, ठीक है, दो वर्ष बाद, ठीक है, ध्यान दीजिएगा, व्यक्ति और पुत्र जो है ना दो वर्ष बाद, दो वर्ष बाद, व्यक्ति की आयु जो है ना, पुत्र की आयु को दुगुना, तब पुत्र एक होगा तो व्यक्ति का आयु दुगुना होगा। अब व्यक्ति यहाँ पिताजी है, ठीक है। अब ध्यान दीजिए रियल, दोस्तों इसको, इस वैल्यू को हम लोग रियल वैल्यू बोलते हैं, जो गिनती के भाषा में दिया जाता है one two three five four करके, उसको रियल भाषा बोलते हैं, रियल नंबर बोलते हैं। तो अनुपात रियल नंबर दोनों में अंतर है चौबीस का, तो अनुपात में आप अंतर देखिए दोनों के बीच कितना है उम्र में, ये भी उम्र का ही अनुपात है। तो अनुपात में अंतर एक वर्ष का, और जबकि क्वेश्चन का है कि नहीं चौबीस वर्ष का, तो भैया ये भी अंतर है, ये भी अंतर है, दोनों अंतर है, इसलिए बराबर। अनुपात एक का वैल्यू चला चौबीस वर्ष। आपसे क्या पूछा है, आपसे पूछ लिया गया है कि पुत्र की वर्तमान आयु कौन सी है ऑप्शन में, तो पुत्र यही ना है, तो अनुपात एक का वैल्यू निकल जाएगा ना, तो किसी का वैल्यू निकाल सकते हैं। अनुपात एक का वैल्यू चौबीस, तो एक का वैल्यू चौबीस होगा, लेकिन दो वर्ष बाद चौबीस साल के हो जाएगा, मतलब चौबीस वर्ष का हो जाएगा, तो इसका मतलब है कि वर्तमान में दो वर्ष कम होगा, ठीक है। तो वर्तमान पूछा है, वर्तमान वर्तमान किसका, पुत्र का। तो दोस्तों दो साल बाद चौबीस साल का हो जाएगा, इसका मतलब अभी दो साल कम होगा, यानी कि बाईस वर्ष का अभी होगा, ठीक है। बाईस इसका आंसर हो जाएगा जो आपका ऑप्शन नंबर डी में है। आते हैं अगली क्वेश्चन पे, चलिए बत्तीस नंबर क्वेश्चन क्या कहता है उस पर ध्यान दीजिए। पुत्र व पिता की आयु का अनुपात दो अनुपात सात है तथा उनकी आयु का गुणनफल तीन सौ पचास है, तो पिता की आयु ज्ञात कीजिए। सुनिए, पुत्र, पहले पुत्र कहा तो पुत्र लिख दीजिए, बाद में पिता बोला है तो बाद में पिता लिख दीजिए। पुत्र और पिता की आयु का अनुपात दो अनुपात सात है। दोस्तों यदि क्वेश्चन में कुछ नहीं बोलेगा तो आप समझ जाइए कि वर्तमान का ही है, वर्तमान का। अब बोल दे वर्तमान तो कोई बातें नहीं है, और नहीं बोलो तो वर्तमान मान लीजिएगा। तो दो अनुपात सात है दोस्तों, इनका गुणनफल तीन सौ पचास है। भाई साहेब पहली वीडियो देखे हैं तो आपको पता होगा कि जब भी गुना के बारे में कहे क्वेश्चन में तो अनुपात में एक से सटा दीजिएगा, एक से सटाने से कोई दिक्कत नहीं, एक से एक कट भी जाएगा, अभी अभी वो सात और दो अनुपात सात है। तो दोस्तों अनु रियल में गुणनफल दिया है, देख लीजिए क्वेश्चन में गुणनफल दिया है तीन सौ पचास, तो अनुपात में भी गुणनफल ही निकालना पड़ता है, तब बराबर करते हैं। तो सात दूनी चौदह एक्स गुने एक्स एक्स स्क्वायर, तो इतना हुआ गुणनफल, और जबकि दिया है कि तीन सौ पचास है गुणनफल, दोनों गुणनफल इसलिए बराबर, बिना एक्स के भी बनता है, ठीक है। लेकिन कभी कभी दिक्कत आपको हो जाएगा, मिस्टेक हो जाएगा तो आंसर गलत मार दीजिएगा, इसलिए गुणनफल बोले तो एक्स सटा दीजिएगा। अब चौदह गुना में उधर जाएगा तो भाग में, तो चौदह से काटिए इसको, चौदह दूना अट्ठाईस और चौदह पचास सत्तर, एक्स, ये स्क्वायर हटेगा तो बराबर के उधर रूट चढ़ेगा, रूट, ठीक है। एक्स पच्चीस का वर्गमूल होता है पाँच। अब आपसे पूछा है क्या आपसे पूछ लिया गया है कि पिता की आयु बताइए, पिता की आयु बताइए, तो पिता इसमें कौन है, यही ना पिता, सात एक्स, तो सात गुना एक्स का वैल्यू पाँच आया है, तो पाँच यानी कि पैंतीस वर्ष पिता की आयु है वर्तमान में, ठीक है, जो आपका ऑप्शन नंबर सी में है। आते हैं अगली क्वेश्चन पे। चलिए तैंतीस नंबर क्वेश्चन क्या कहता है, जरा ध्यान दीजिएगा। तैंतीस नंबर क्वेश्चन कहता है कि पिता अपने पुत्र से कहता है कि जब तुम पैदा हुए थे मैं तुम्हारी उम्र का था। यदि पिता की उम्र अब मतलब अब मतलब वर्तमान छत्तीस वर्ष है तो पांच वर्ष पूर्व मतलब पहले पुत्र की उम्र क्या थी। भाई साहेब इस क्वेश्चन के कहने का मतलब क्या है पता है? एक पिताजी अपने पुत्र से कहता है कि बेटा जब तुम पैदा हुआ था ना, अभी तुम जितने साल के हैं ना उतना साल हम तुम्हारे पैदा हो, होने के समय उतना उम्र मेरा था। आज यदि मेरा उम्र छत्तीस साल है तो बताइए कि पांच साल पहले मेरा बेटा की उम्र क्या था। ठीक है, ध्यान दीजिए भाई साहब, पुत्र की वर्तमान आयु मान लीजिए आप, पुत्र की वर्तमान वर्तमान उम्र उम्र मान लीजिए, उम्र मान लीजिए कि अभी एक्स वर्ष के उसका बेटा है, पुत्र जो है ना एक्स वर्ष के बेटा है। भाई साहेब एक्स वर्ष के बेटा अभी है तो इसका मतलब है कि जन्म के समय तक बेटा की उम्र जीरो रहा होगा। इसका मतलब कि पिताजी उसके जन्म के समय एक्स वर्ष के रहे होंगे। बात समझ रहे हैं? बेटा यदि अभी एक्स वर्ष के है इसका मतलब पिताजी उसके जन्म के समय एक्स वर्ष के थे। ठीक है, तो दोस्तों पिता की आयु जन्म के समय, बच्चा के जन्म के समय मतलब पुत्र के जन्म के समय एक्स वर्ष का था, पुत्र के जन्म के समय पिताजी एक्स वर्ष के हैं। अब बताइए बेटा उसका जीरो से लेकर एक्स वर्ष हो गया तो पिताजी भी तो एक्स वर्ष और बढ़े होंगे। ऐसा थोड़े कि खाली बेटे बढ़े ही रहेगा और पिता की उम्र रुकल रहेगा। जिस समय बेटा जन्म लिया उस समय पिता की उम्र एक्स, तब बेटा जो है जीरो से एक्स वर्ष के हो गया तो पिता भी तो एक्स वर्ष बढ़े होंगे, तो एक्स वर्ष और, यानी कि उसके पिता की वर्तमान आयु अब जो है ना एक्स वर्ष बेटा के समय हो गया, बेटा जन्म लिया था तो एक्स वर्ष, आ एक्स वर्ष फिर बढ़े तो ये दोनों के जोड़ दिए तो दोनों वर्तमान आयु हो गया। और जबकि वर्तमान आयु क्वेश्चन में दिया है कि छत्तीस वर्ष है तो बराबर छत्तीस वर्ष लिख दीजिए। एक्स एक्स टू एक्स बराबर छत्तीस, दो से कट जाएगा अठारह बार में, यानी एक्स का वैल्यू आ गया अठारह वर्ष, यानी बेटा का उम्र वर्तमान में एक्स का वैल्यू अठारह आया, यानी कि अठारह साल का बेटा है अभी अभी वर्तमान में। आपसे पूछा है कि पांच साल पहले बताइए आप, तो पांच वर्ष पूर्व बताना है आपको। दोस्तों अभी आप अठारह साल के हैं, पांच साल पहले कितना साल के, पांच कमे ना होंगे, तो अठारह में से पांच घटा दीजिए, यानी कि तेरह वर्ष का बेटा था पांच साल पहले। यही आपका आंसर हो जाएगा जो आपका ऑप्शन नंबर ए में है। आते हैं अगली क्वेश्चन पे। क्वेश्चन तो बहुत मस्त था। चलिए चौंतीस नंबर क्वेश्चन क्या कहता है, ध्यान दीजिएगा। चौंतीस नंबर क्वेश्चन कहता है ए की आयु बी की आयु से सात वर्ष अधिक है, चार वर्ष बाद ए की आयु बी की आयु से दुगनी होगी, उनकी वर्तमान आयु का योग बताइए। सुन लीजिए, अधिक या कमी हमेशा अंतर को दर्शाता है। हम बोलेंगे कि आपसे हम पाँच साल का बड़े हैं, इसका मतलब है आपके उम्र में और मेरे उम्र में पाँच साल का अंतर है। समझ रहे हैं समझ रहे हैं अधिक या कमी से हमेशा अंतर को दर्शाता है। तो ये जो है ना बी से सात वर्ष, बी से सात वर्ष जो है ना अधिक है, तो इसका मतलब कि ए और बी में अंतर है सात वर्ष का, ठीक है, सात वर्ष का अंतर है। फिर बोला है कि ए जो है ना चार वर्ष बाद, चार वर्ष बाद जो है ना चार वर्ष बाद ए की आयु बी की आयु से दुगनी हो जाएगी, तो बी का एक यदि एक होगा तो ए का दुगना होगा, ए का दुगना होगा, अनुपात लगा दीजिए। रियल में अंतर दिया है, देखिए दोनों का अंतर, तो अनुपात में भी आप अंतर निकाल दीजिए, दोनों में अंतर कितना, अनुपात में एक, आज अभी क्वेश्चन का है कि सात, दोनों अंतर इसलिए बराबर। और पूछ दिया है दोनों का आयु का योग वर्तमान में, तो अनुपात एक का वैल्यू सात, तो दो का वैल्यू कितना चौदह, अनुपात एक का वैल्यू सात तो एक का वैल्यू सात हो जाएगा, सात कम सात। अब ध्यान दीजिए चार वर्ष बाद ए जो है चौदह साल के हो जाएगा, इसका मतलब है कि वर्तमान में चार कमे होगा, यानी कि दस साल के होगा। चार साल बाद बी सात साल के हो जाएगा, इसका मतलब कि वर्तमान में चार कम होगा, तो चार इसमें भी घटा दीजिए, तो कि, कितना बचेगा तीन। आपसे पूछा है योग पूछा है, यानी ए प्लस बी का आयु का योग पूछा है, तो ए का दस और बी का तीन, यानी कि तेरह वर्ष, ठीक है, तेरह वर्ष दोनों का योग हुआ, जो आपका ऑप्शन नंबर डी में है। आते हैं अगली क्वेश्चन पे, चलिए पैंतीस नंबर क्वेश्चन क्या कहता है। क्वेश्चन कहता है कि पांच वर्ष पूर्व एक पिता व पुत्र की आयु का योग साठ वर्ष है, अब उनकी आयु का अनुपात चार अनुपात एक है, वर्तमान में पिता की आयु बताइए। सुन लीजिए, पांच वर्ष पहले ए और पिता और पुत्र की आयु साठ वर्ष था, पांच वर्ष पहले साठ वर्ष था, इसका मतलब है कि वर्तमान में आने के लिए पांच जोड़ना पड़ेगा, लेकिन पांच पिताजी बढ़ेंगे पांच साल तो बेटा जी भी बढ़ेंगे पांच साल। ऐसा नहीं है कि पिता आगे बढ़ ही रहेगा और बेटा की उम्र रुकल रहेगा, ठीक है। पांच साल पहले दोनों का उम्र साठ साल था, ठीक है, तो अब वर्तमान में वर्तमान में कितना होगा, वर्तमान में पिता प्लस पुत्र की आयु कितना होगा, पांच साल पहले साठ साल के साठ वर्ष था, पांच साल पहले साठ वर्ष, तो पांच बेटा भी बढ़ेगा वर्तमान में आने के लिए और पांच पिता भी बढ़ेंगे, तो दस और दस पाँच पाँच दस और साठ, साठ तो वो पाँच साल पहले था, दस वर्तमान में आने के लिए जोड़े हैं पांच बेटा के और पांच पिता के, यानी कि वर्तमान में उसका उम्र सत्तर वर्ष है दोनों का योग, ठीक है। फिर बोला है कि पिता जो है ना, पिता पुत्र, पिता और पुत्र का वर्तमान आयु का दिया, अब अब के मतलब होता है वर्तमान, तो वर्तमान दिया है, वर्तमान कितना अनुपात दिया है, वर्तमान में दिया है चार अनुपात एक, चार अनुपात एक, तो रियल में योग दिया है, देखिए यहाँ जोड़ का चिन्ह है, योग है तो अनुपात में भी योग निकली, चार एक पाँच, अनुपात में पाँच योग, और जबकि रियल में वर्तमान का सत्तर, दोनों बराबर हो जाए। अनुपात एक का वैल्यू पाँच से कर जाएगा चौदह बार में। आपसे पूछ क्या लिया है, आपसे पूछ लिया वर्तमान में पिता की आयु, तो पिता यही ना है, अनुपात एक का वैल्यू चौदह, तो चार का वैल्यू चौदह चौका छप्पन वर्ष, यानी वर्तमान में पिता छप्पन वर्ष के है, जो आपका ऑप्शन नंबर बी में है। आते हैं अगली क्वेश्चन पे। चलिए छत्तीस नंबर क्वेश्चन क्या कहता है, ध्यान दीजिएगा। इस समय अजय तथा अजय की आयु विनय की आयु से दोगुना बड़ा है। दस वर्ष पहले अजय की आयु में अजय की आयु में विजय की आयु से चार गुना बड़ा था। अजय की वर्तमान आयु देखिए, ध्यान दीजिए, अजय अजय और विजय, अजय और विजय के बारे में बोला है तो अजय और विजय, अजय जो है ना विजय से दो गुना बड़ा है, तो विजय एक होगा तो अजय जी दुगना होगा। बस यही तो यही तो होता गया। इस समय, इस समय कहने का मतलब है कि वर्तमान क्या है, वर्तमान, वर्तमान का रेशियो पता हो गया। फिर क्वेश्चन का है कि दस वर्ष पहले, मतलब दस वर्ष पूर्व, पूर्व का मतलब होता है पहले, दस वर्ष पूर्व, दस वर्ष पहले चार चार गुना बड़ा था, तो ये एक होगा विजय, तो ये चार गुना मतलब चार होगा। अब देखिए यहाँ अंतर समान है, जीरो है यहाँ, यहाँ दो अंतर समान नहीं ना, तो बैलेंस कीजिए। दोनों में अंतर कितना, तीन का, ये दोनों में अंतर कितना, एक का, मतलब दो और एक में अंतर एक का, चार और एक में अंतर तीन का। तो नीचे वाला अंतर से ऊपर में गुना और ऊपर वाला अंतर से नीचे में गुना, यह बैलेंस करने का तरीका है, ठीक है, कटप्पा ट्रिक। तो दोनों में गुना कीजिए, तीन दूना छः और तीन एक कम तीन, एक चौके चार और एक एक कम एक। अब ये हो गया अजय का रेशियो और इधर हो गया विजय का रेशियो। इस सब मतलब ना रखिएगा, केवल अब बैलेंस कर लिए, हो गया। अब देखिए अंतर समान हो गया कि नहीं, दोनों में अंतर समान हो गया तो बैलेंस हो गया। अंतर कितना, दो का, आ इधर जितना रहेगा बराबर उधर लिख देते हैं जोड़ के, तो केवल दस है तो बराबर लिख देंगे दस, अनुपात एक का वैल्यू दो पचे दस, पाँच हो गया। तो आपसे क्या पूछा है, आपसे पूछा है अजय की वर्तमान आयु, तो वर्तमान वाला रेशियो यही ना है, अजय वाला पहला वैल्यू है तो यही अनुपात एक का वैल्यू पाँच, तो छः का वैल्यू कितना, छः पचे तीस वर्ष, यानी कि अजय जो है ना वर्तमान में तीस वर्ष के है, जो आपका ऑप्शन नंबर बी में है। आते हैं अगली क्वेश्चन पे। चलिए सैंतीस नंबर क्वेश्चन क्या कहता है, ध्यान दीजिएगा। एक पिता अपने पुत्र से दोगुना है, मतलब दोगुना बड़ा है। बीस वर्ष पहले पिता की आयु पुत्र की आयु से बारह गुना थी, पिता की वर्तमान आयु बताइए। देखिए पहले पिता फिर है पुत्र, पुत्र तो क्वेश्चन का है पिता जो है ना, एक पिता अपने पुत्र से दोगुना है तो पुत्र एक होगा तो पिताजी दुगुना उम्र के होंगे, यानी कि कुछ नहीं बोला है तो वर्तमान है, वर्तमान का रेशियो है, ठीक है। फिर बोला है कि बीस वर्ष पहले पुत्र जो है ना, पुत्र की आयु से बारह गुना है, बीस वर्ष पहले, बीस वर्ष पूर्व मतलब पहले बारह गुना, तो बेटा एक होगा तो पिताजी बारह होगा। हमेशा पिताजी बड़े होते हैं, ठीक है, ऐसा नहीं कि बारह यहाँ लिख दीजिएगा। तो यहाँ देखिए अंतर समान नहीं है, जीरो का अंतर अंतर है, यहाँ दस का अंतर है, अंतर समान है तो बैलेंस नहीं है, तो बैलेंस कीजिए। इस दोनों में अंतर ग्यारह का, इस दोनों में अंतर कितना, एक का, ऊपर वाला अंतर से नीचे में गुना, नीचे वाला अंतर से ऊपर में गुना, ठीक है, ऐसे ही बैलेंस कीजिएगा। ग्यारह दूना बाईस ग्यारह एकम ग्यारह, ग्यारह दूना बाईस, ग्यारह एकम ग्यारह, यहाँ देखिए बारह एकम बारह और एक एकम एक। अब अब देखिए अंतर समान हो गया कि नहीं, यहाँ अंतर दस का, यहाँ भी अंतर दस का, बैलेंस हो गया। तो अनुपात में अंतर दस का आ इधर कितना है बीस, तो बराबर में लिखिएगा बीस। अनुपात एक का वैल्यू दस दूना बीस, बीस अनुपात एक का वैल्यू दो चलाया। आपसे पूछा है पिता की वर्तमान, तब पिता वर्तमान ही है ना है, अब पहले के वैल्यू ना पिता है, अनुपात एक का वैल्यू दो, तो बाईस का वैल्यू कितना, बाईस दूना चवालीस वर्ष। यही आपका आंसर हो जाएगा। पिताजी का उम्र चवालीस वर्ष है, जो आपका ऑप्शन नंबर ए में है। आते हैं अगली क्वेश्चन पे। चलिए अड़तीस नंबर क्वेश्चन और इस चैप्टर का लास्ट क्वेश्चन क्या कहता है, छह वर्ष पूर्व सुशील की आयु स्नेहल की आयु से तिगुनी थी, छह वर्ष बाद सुशील की आयु स्नेहल की आयु का पांच बटा तीन होगी, स्नेहल की वर्तमान आयु बताइए। देखिएगा सुशील और स्नेहल, सुशील और स्नेहल, हाँ सुशील सुशील और स्नेहल, स्नेहल की आयु जो है ना तिगुनी थी कब, छह वर्ष पूर्व, छह वर्ष पूर्व कितनी थी, छह वर्ष पूर्व जो है ना तीन गुनी, तो स्नेहल एक, तो सुशील जी हो जाएंगे तीन, यही राशि हो गया। फिर छह वर्ष बाद कितने वर्ष, छह वर्ष बाद, छह वर्ष बाद जो है ना सुशील की आयु स्नेहल की आयु के पांच बटा तीन। दोस्तों भुलाने के लिए इसे दिया है पांच बटा तीन, तो पांच बटा तीन को पांच अनुपात तीन ना लिख देंगे, अनुपात के मतलब बटे न होता है। अब देखिए इधर अंतर कितना का, दो का, इधर भी अंतर दो का, अंतर समान है तो ये बैलेंस है ऑलरेडी। तो कैसे कीजिएगा, अंतर इधर कितना दो का, देने में देखिए दोनों में दो का अंतर है, तो अनुपात में अंतर दो का, और इधर छः छः बारह, इधर जितना रहेगा ना सब जोड़ के बराबर में लिखना पड़ता है। तो छः छः बारह है तो बराबर लिख दीजिए बारह। अनुपात एक का वैल्यू छः दो से कर जाएगा छः बार में, अनुपात एक का वैल्यू छः चलाया। अब पूछा है क्या, स्नेहल की वर्तमान आयु, तो यहाँ से निकली तब या यहाँ से निकली तब, कोई दिक्कत नहीं है। अब देखिए अनुपात एक का वैल्यू छः, तो छः का वैल्यू तीन का वैल्यू कितना, छः तरी अठारह वर्ष। लेकिन भाई साहेब सुनिए, छः वर्ष बाद जो है ना स्नेहल अठारह साल के हो जाएगी, तो वर्तमान में छः कमे न होगा। तो वर्तमान ने पूछा है आपसे वर्तमान, तो अठारह में से छः घटा दीजिए, वर्तमान पता चल जाएगा, यानी कि बारह वर्ष वर्तमान में स्नेहल जो है ना, स्नेहल बारह वर्ष के है, बारह वर्ष के, जो आपका ऑप्शन नंबर ए में है। तो दोस्तों यह चैप्टर हो गया खत्म, ठीक है। वीडियो यदि अच्छा लगा और पढ़ाने का तरीका आपको समझ में आया है तो वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर, कमेंट जरूर कीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, और कमेंट बॉक्स में आप जरूर लिखिएगा कि इसके बाद कौन चैप्टर लेकर हम आपसे मिले। चलिए, thank you.